हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त देव एंड आप देख रहे हैं इतिकसर्स आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपने सब्सक्राइब करना होगा इस तरह की शांदार तीम कैसे लगानी होगी लेकिन जड़ा रुकिए दोस्तों एक खास सीज आपकी लिए हैं मैं हर वीडियो के अंदर एक गिववे करता हूं 100 रुपीज के गिफ्ट कार्ड का लेकिन इस वीडियो में भी आज वह करने वाला हू तो आगर आप उसमें पाटिसिपेट करना चाते हैं तो उस सबसे पहले तो आप क्या करना होगा तो सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बैल आइकन को लाइक करना होगा और एक सिंगल कमेंट करना होगा और एक सिंगल कमेंट कर देना जब इस वीड तो दोस्तों अपने MI Band 4 के अंदर कस्टम लगाने के लिए सबसे बहले तो आपको MI Band 4 का fitness app डाउनलूट करना पड़ेगा यानि कि notify and fitness app जो है वो आपको डाउनलूट करना पड़ेगा उसके लिंक आपको description में मिल जाएगी तो अभी हम इस app को open कर लेते हैं open करने के बाद दोस्तों इस तरह का कुछ interface आपके सामने आपको दिखने लग जाएगा आपको यहां से back कर लेना होगा back करने के बाद जो यहां आप 3 dots आपको दिख रहे हैं इस पर आपको click कर देना है पर उसके बाद दोस्तों आपको setting का option आपको मिल रहा होगा इस पर आपको click कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको नीचे scroll down करना है scroll down करने के बाद दोस्तों आप नीचे देखी update का option दिखेगा आपको उस पर click कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको choose file का option दिखेगा उसको आपको click कर देना होगा पर आपको देखिए यहाँ पर दो file है मैं provide करूँगा दो files आपको provide करूँगा description में एक तो होगी resources की file दूसरी होगी firmware की file और तीसरी वाली जो होगी हमारी theme की file होगी वह आप लगा सकते हैं तो सबसे पहले हमको resources और firmware जो है अपडेट करने होगी तो मैं एक जो resource की file है उसे choose कर लेता हूँ और यहाँ पर start update पे मैं click कर देता हूँ तो जैसी मैं इस पर click करूँगा दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसा show होने लग जाएगा 0% से लेकर 100% तक आपको इसको 100% होने देना है तो मैं इसे होने देता हूँ दोस्तों तो दोस्तों हमारा resources वो तो update हो चुका है लेकिन अब हमें इसमें firmware को update करना होगा firmware update करने के लिए दोस्तों जो मैंने second file आपको provide करिये उसको आपको select कर लेना है आपको थोड़ा से wait करना ही पड़ेगा wait करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का interface आ जाएगा तो दोस्तों हमारा firmware resource है वो दोनों ही update हो चुके हैं अब हमें क्या करना होगा अब हमें जो main theme file है उसको हम select करना पड़ेगा तो यह main जो हमारा अभी काम है windows वाली theme को मैं select कर लेता हूँ यहाँ तो मैंने उसको select कर लिया है और यहाँ पर जैसे में start update पर click करूँगा मेरा जो mi band 4 का theme है वो update हो जाएगा तो इस तरह से दोस्तों simple काम कर सकते हैं और आप भी अपने mi band 4 की theme है उसको change कर सकते हैं और अपनी मर्जी से कोई साभी theme लगा सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो पसने तो वीडियो को जरूरी लाइक कर देना अपने दूस्तों के शेयर कर देना और साथ मही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे भी इस तरह की कुछ वीडियो आप देख सकें और साथ ही दोस्तों हमारे giveaway में participate करना बिल्कुल भी मत भूलना उसकी जो उसमें जब हमारे वीडियो पे 100 लाइक पूरे हो जाएंगे तो हम winner का announcement कर देंगे तब तक के लिए goodbye